तो welcome है फ्रेंड्स, दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं झारखंड सिविल जज के बारे में। देखिए यहाँ पे लिखा है क्वेश्चन बुकलेट सीरीज वन 2015 का पेपर है, पंद्रह सोलह में हुआ था। Civil जज जूनियर डिवीजन preliminary test यानी कि पीटी का जो पेपर होता है वो है। फुल मार्क्स आपका हंड्रेड होता है, टोटल दो घंटे का समय दिया जाता है और यह पेपर इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है। One hundred question each question one mark और यहाँ पे लिख दिया गया है, ठीक ना, ब्लैक और ब्लू पेन का ही प्रयोग करना है ओएमआर सीट में। और यह जो कंडक्ट करवाती है आपका एग्जाम, यह करवाती है JPSC, Jharkhand public service commission. अब आइए देखते हैं किस टाइप के क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये जितने भी क्वेश्चन है यह हिंदी और इंग्लिश दो भाषाओं में है, ठीक। तो हम कुछ क्वेश्चन करके देखते हैं, उसके बाद इसका जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में PDF का लिंक मैं दे दे रहा हूँ, अगर आपको ज़रूरत है तो आप जाइए डाउनलोड कर लीजिए। पहले देख लीजिए थोड़ा सा कि किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि किस राज्य में सर्वप्रथम लोक आयोग की नियुक्ति की गई। तो दोस्तों आपको मालूम होगा कि लोक आयुक्त भारत में उन्नीस सौ साठ नाइनटीन सिक्सटी थ्री को आया था, मुझे उतना याद नहीं है, कंफर्म कर लीजिएगा आप। उन्नीस सौ तिरसठ को शायद आया था और सबसे पहले यह आया था महाराष्ट्र में। कहाँ पे? महाराष्ट्र में। नेक्स्ट है आपका अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस यानी कि इंटरनेशनल लेबर डे कब मनाया जाता है? तो ये एक मई को मनाया जाता है। नेक्स्ट है आपका हमारे राष्ट्रीय ध्वज की चौड़ाई और लंबाई का अनुपात क्या है? तो देखिए पहले चौड़ाई उसके बाद लंबाई, तो दो अनुपात तीन हो जाएगा। लेकिन अगर लंबाई और चौड़ाई का पूछे तो तीन अनुपात दो हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा चौड़ाई और लंबाई, तो दो और तीन का अनुपात। निम्नलिखित में से किस तिथि को विधि दिवस यानी कि कानून दिवस मनाया जाता है? विधि मतलब होता है कानून, तो कानून दिवस 26 नवंबर को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है 26 नवंबर को भाई? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को भारत का जो संविधान है यह बनकर तैयार हो गया था और अंगीकृत कर लिया गया था। तो इसलिए 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से, मतलब 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जब अंगीकृत कर लिया गया संविधान को, इसलिए इस डेट को मनाया जाता है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कि झारखंड राज्य की स्थापना कब हुई? तो 15 नवंबर 2000 ईस्वी को आप सभी को मालूम है। इसका आंसर हो जाएगा ए, 15 नवंबर 2000 को। नेक्स्ट है आपका क्षेत्रफल के आधार पर भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो एकदम इजी क्वेश्चन है, बच्चा वाला क्वेश्चन, क्लास नाइन का है, राजस्थान। नेक्स्ट है आपका जूल इकाई है, जूल किसका मात्रक है? तो जूल किसका मात्रक है? ऊर्जा का मात्रक होता है जूल, एनर्जी का, ठीक। नेक्स्ट है आपका एंटीबायो एंटीबायोटिक्स क्या है? तो दर्द को दूर करता है। एंटीबायोटिक्स हम लोग दवा खाते हैं, जैसे कि हो गया टैक्सीम ओ दो सौ हो गया, उसके बाद जितने भी दवा आते हैं जीरो डॉल एस पी हो गया पाँच सौ एम जी का, ठीक ना। तो ये एंटीबायोटिक्स दवाएं क्या करती हैं? शरीर में जर्म को तत्काल नष्ट करती हैं, जर्म्स को बढ़ाने में निर्वासित करती हैं, तो बी और सी। तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा बी एंड सी। शरीर में जर्म को तत्काल नष्ट करती है और जर्म को बढ़ने से निवारित करती है, मतलब कि रोकती है। तो इसका आंसर हो जाएगा अठारह का डी, बी और सी दोनों। नेक्स्ट देखते हैं, तो हमारे क्वेश्चन आते हैं, अकबर का जन्म कहाँ हुआ? तो राजकोट में हुआ था भाई, सॉरी राजकोट बोलते हैं, राजकोट तो महात्मा गांधी है जी, अमरकोट में हुआ था। देखिए दोनों का कोट कोट है लास्ट में, राजकोट महात्मा गांधी, अमर राजकोट में नहीं हुआ था, पोरबंदर में हुआ था महात्मा गांधी का ना, हाँ तो पोरबंदर हो गया। अकबर का जन्म अमरकोट में हुआ था, डी आ गया। नेक्स्ट है आपका टैक्स रिफॉर्म कमीशन स्थापित किया गया था योजना आयोग के द्वारा, प्रधानमंत्री के द्वारा, वित्त मंत्रालय या अंतर्राज्यीय परिषद, तो इसका मुझे मालूम नहीं। नेक्स्ट यहाँ से आपके बड़े बड़े क्वेश्चन शुरू हो जाते हैं। तो पूरा का पेपर जो है इसमें लगभग आपके एक तिहाई क्वेश्चन जो है लॉ से संबंधित है, यानी कि कानून से संबंधित है। तो अगर आप दे रहे हैं सिविल जज का एग्जामिनेशन तो आपको मेरी ओर से बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से एग्जाम दीजिए और क्वेश्चन सेट को मार लीजिए। मैं पूरा का पूरा PDF आपको दे दे रहा हूँ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, अच्छे से मारिए सेट और आप प्रश्न पढ़े होंगे तो ज़रूर ही इसका आंसर बहुत ही आसानी से ढूंढ निकालेंगे। दोनों पेपर है, पेपर वन है ये, पेपर टू भी मैं इसका वीडियो बना ही दूंगा एक दो दिन में। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है लेकिन मैंने देखा। तो फिर मिल रहे हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और अपने अन्य दोस्तों तक, अगर आपके कोई भी दोस्त सिविल जज के एग्जाम दे रहे हैं तो उन तक भी शेयर कर दीजिएगा। तो thank you for watching this video, bye bye, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।